Hello everyone, welcome to Trending Economics. इस वीडियो में हम समझेंगे विनिमय दर की ब्रेटन वुड्स प्रणाली क्या है। इसे इंग्लिश में Bretton Woods system of exchange rate कहा जाता है। सबसे पहले थोड़ा बैकग्राउंड देख लेते हैं। देखिए, ब्रेटन वुड्स समझौता 1944 में अमेरिका स्थित न्यू हैम्पशायर के ब्रेटन वुड्स नामक स्थान पर हुआ था। तो एक स्थान है ब्रेटन वुड्स, वो अमेरिका के न्यू हैम्पशायर में पड़ता है, वहाँ पर यह समझौता हुआ था। ब्रेटन वुड्स प्रणाली एक अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक समझौता था जो मुद्रा विनिमय यानी एक्सचेंज रेट दरों को मानकीकृत करता था। ये ध्यान रखिएगा। इसका उद्देश्य औद्योगिक विश्व में आर्थिक स्थिरता तथा पूर्ण रोजगार को बनाए रखना था, क्योंकि आप जानते हैं जब 1944 में गठन हुआ तो उसके जस्ट पहले वर्ल्ड वॉर सेकेंड खत्म हुआ था, जिससे पूरे विश्व में तबाही आ गई थी, आर्थिक तंगाई आ गई थी, लोग भूखों मर रहे थे। इस प्रणाली के अंतर्गत विभिन्न देशों की मुद्राओं को अमेरिकी डॉलर मतलब यूएसडी के साथ संबंधित कर दिया जाता है एवं डॉलर का मूल्य जो होता है वो स्वर्ण में तय कर दिया जाता है। अब ऐसा क्यों हुआ कि यूएसडी डॉलर में ही किया गया? तत्कालीन समय के विश्व की सबसे स्थायी करेंसी डॉलर को विश्व करेंसी घोषित किया गया तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होने वाले सभी लेन देन व भुगतान डॉलर में किए जाएंगे ऐसा तय किया गया, क्योंकि तत्कालीन जो करेंसी डॉलर थी ना वो स्थिर थी, इसलिए दो मुद्राओं के बीच समता के लिए स्वर्ण ही अंतिम इकाई का कार्य करता है। अंततः पॉइंट देखते हैं, किसी भी करेंसी के समता मूल्य में समायोजन केवल अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ की अनुमति से ही संभव हो सकता है, ये ध्यान रखिएगा।